ओम शांति। आज 30 जनवरी 2022। आज की अव्यक्त मुरली से हम बच्चों को सीखने के लिए मिलता है गुण, वो है स्मृति। हम में से हर एक को स्वर्ग की चाबी मिली हुई है और मज़े की बात यह है, उसी चाबी से नरक के भी द्वार खुलते हैं और वो चाबी है स्मृति। कहते हैं जैसी स्मृति वैसी स्थिति। अगर हमारी स्मृतियों में कोई भी वस्तु, वैभव, व्यक्ति, वातावरण या घटना जो दुख उत्पन्न करने वाली है, वो अगर हमारी स्मृतियों में है तो हम दुख या दर्द का ही अनुभव करते हैं। और इससे विपरीत अगर हमारे स्मृतियों में श्रेष्ठ स्मृतियां हैं, सुखद स्मृतियां हैं, तो वो हमें खुशी का एहसास दिलाती है, हमारी ऊर्जा को बढ़ाती है। दुखद स्मृतियां हमारे अंदर दुख का ही निर्माण करती है और सकारात्मक स्मृतियां हमारे अंदर खुशी का निर्माण करती हैं। नकारात्मक स्मृतियां जो होती है वो हमारे ऊर्जा को नष्ट करती है और सकारात्मक स्मृतियां हमारी ऊर्जा को बढ़ाने वाली होती है। इसीलिए हमें सदा हमारी स्मृतियों को चेक करना चाहिए, वो सदा ही श्रेष्ठ और सकारात्मक बनी रहे, क्योंकि स्मृति के आधार से ही हमारी स्थिति बनती है। जैसे कहते हैं कि जब हनुमान जी को सागर पार करके लंका जाना था तो उन्हें स्मृति दिलाई गई कि आप पवन पुत्र हैं और आप हवा में उड़ करके इस सागर को पार कर सकते हैं। और उस स्मृति के आधार से उनके अंदर समर्थी आ गई और उन्होंने उस सागर को उड़ करके पार कर लिया और लंका पहुंच गए। इसी तरह से स्मृतियां जो होती है वो हमारे अंदर समर्थी भी लाती है, हमें कैपेबल बनाती है, हमारी सुषुप्त शक्तियों को जागृत करती है। हमें अपनी स्मृतियों को श्रेष्ठ बनाए रखना, इससे ही हम अपने सामर्थ्य को बढ़ा सकते हैं। तो आज सारा दिन में अपनी श्रेष्ठ स्मृतियों द्वारा अपनी श्रेष्ठ स्थिति बनाए, यही शुभकामना। ओम शांति।